नूंह जिले के आकेड़ा चौकी अंतर्गत गांव मरोड़ा के समीप बनी मस्जिद के पास एक कलयुगी मां द्वारा अपने नवजात को फेंकने का मामला प्रकाश में आया है। जैसे ही इसकी सूचना ग्रामीणों को लगी तो वहां पूरी भीड़ इकट्ठी हो गई। नवजात को अपने कब्जे में लेकर ग्रामीणों ने पुलिस को सूचित किया। सूचना पाकर पहुंची आकेड़ा चौकी पुलिस ने बच्चे को अपने कब्जे में लेकर इलाज के लिए हॉस्पिटल पहुंचाया। वहीं आकेड़ा चौकी प्रभारी एएसआई कैलाश चंद ने बताया कि एक व्यक्ति के शिकायत पर एक ज्ञात कलयुगी मां के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। वहीं पुलिस कलयुगी मां की तलाश में जुट गई है। वहीं थाना प्रभारी नूंह शमसुद्दीन ने बताया कि बच्चे का इलाज नलड़ हॉस्पिटल में चल रहा है। वहीं पुलिस को उस औरत की तलाश है जिसने अपना नवजात मरोड़ा के समीप बनी मस्जिद के पास छोड़कर चली गई। जिले में इस प्रकार की घटना कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले भी पुन्हाना, नलहड़ आदि में भ्रूण पाए जाने का मामला पुलिस दर्ज कर चुकी है। अब देखने वाली बात यह होगी आखिरकार पुलिस उस कलयुगी मां तक कब तक पहुंचती है तथा कब तक उसको सलाखों के पीछे भेजने में कामयाब होगी।